जय शीतला माता की। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। 25 मार्च बड़ा शुक्रवार, शीतला अष्टमी। शीतला माता की कृपा से पुत्र प्राप्ति के, धन प्राप्ति के योग बन जाते हैं, जिन पर शीतला माता की कृपा बनी रहती है। इस दिन आपको निम्न चीज़ें शीतला माता को अर्पण करनी चाहिए। साथ ही शीतला माता के सामने अपनी मनोकामना बोलते हुए, पुत्र की मनोकामना, धन की मनोकामना बोलते हुए प्रार्थना करनी चाहिए और शीतला माता को ये चीज़ें अर्पण करनी चाहिए। शीतला अष्टमी के दिन ठंडा भोजन करना चाहिए। होली से आठवें दिन शीतला अष्टमी पड़ती है और शीतला अष्टमी तक, यानी होली से लेकर शीतला अष्टमी तक बीच में शुभ दिनों में शीतला माता की पूजा प्रतिदिन होती है। अष्टमी तक चलती है शीतला माता की पूजा। तो इन दिनों में ठंडा भोजन किया जाता है। जब शीतला माता की हम पूजा करते हैं तो ठंडा भोजन किया जाता है। तो इसमें जैसे दही है, चावल है, मीठे पराठे हैं, चीनी वाले जो होते हैं, ये चीज़ें माता को अर्पण करनी चाहिए। साथ ही आपको माता के लिए नैवेद्य के रूप में भी आप अपने हाथ से पकवान बना करके रख सकते हैं और वह माता शीतला को भोग लगा करके उसका प्रसाद जरूर खाना चाहिए। कोई भी पकवान बना करके आप रख दीजिए एक दिन पहले, एक दिन पहले बना के रखा जाता है और ठंडा भोजन इसमें किया जाता है, गर्म भोजन आपको नहीं करना है। इस दिन माता के सामने केले का फल, नारियल, ये चीज़ें अर्पण करनी चाहिए जिसका प्रसाद आप स्वयं खाएं। और इस दिन मंदिर में झाड़ू दान जरूर करनी चाहिए। आपने देखा होगा कि माता के हाथ में भी झाड़ू है, तो आपको झाड़ू दान जरूर करनी चाहिए और वहाँ पर अपनी मनोकामना बोल करके, पुत्र की मनोकामना बोल के, धन की मनोकामना बोल करके थोड़ी सी झाड़ू शीतला माता के मंदिर में लगा के भी आएँ और वह झाड़ू वहीं पर रख करके आएँ। जितने दिन वो झाड़ू वहाँ पर यूज होगा उतनी ही किस्मत आपकी चमकेगी। यह उपाय बेहद ही चमत्कारी है। उसके बाद में थोड़े से गेहूं लेकर के वहाँ पर अर्पण कर दें माता को, शीतला माता के नाम से अर्पण कर दें। चावल वहाँ पर अर्पण कर दें। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके परिक्रमा करनी चाहिए, सात परिक्रमा कम से कम करनी चाहिए। गरीबों को इस दिन दान देना चाहिए, जितने बस की हो उतना जो है दान जरूर करना चाहिए। शीतला माता के सामने बैठ के प्रार्थना करनी चाहिए कि हे शीतला माता, आप हमारी प्रार्थना स्वीकार करें। शीतले तुम जगत माता, शीतले तुम जगत पिता, शीतले तुम जगत धात्री, शीतलाई नमो नमः। इस प्रकार से आपको बोलना चाहिए कि हे शीतला माता, तुम ही माता हो, तुम ही पिता हो, तुम ही जगत की रक्षा करने वाली हो, आपको मेरा नमस्कार है। इस प्रकार से आप हमारी सभी प्रार्थनाओं को जो है स्वीकार करें, हमारे हर इच्छा को जो है पूरा करें। इस प्रकार से आपको शीतला माता के सामने प्रार्थना बोलनी चाहिए। दोस्तों, इतना प्रभाव आपने कथा में भी सुना होगा कि मरे हुए पुत्र जो है जीवित कर दिए थे और शीतला माता की कृपा से पुत्र प्राप्ति हुई थी।
तो बहुत ही अच्छा योग होता है इस दिन। आप यह उपाय ज़रूर करें, यानी ठंडी चीज़ें खाएं और ये चीज़ें जो मैंने बताई ये चढ़ा करके भी माता के सामने ज़रूर आएँ। साथ ही बतासे भी माता को अर्पण करने चाहिए, इससे आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। जय शीतला माता की।